हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोनिल ग्रुप। आज की वीडियो थोड़ी छोटी होगी जिसमें हम स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोनिल ग्रुप के बारे में ही डिस्कस करेंगे। तो देखिए, कार्बोनिल ग्रुप को हम जानते हैं, कार्बोनिल ग्रुप में कार्बन ऑक्सीजन डबल बॉन्ड होता है और कार्बन की वैलेंसी फोर होती है, जिसमें से दो वैलेंसी तो ऑक्सीजन से कंप्लीट हो गई, रिमेनिंग दो वैलेंसीज के ऊपर यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप में एल्काइल ग्रुप या फिर एल्काइल ग्रुप के साथ में हाइड्रोजन या हाइड्रोक्सिल या फिर अदर कोई ग्रुप लगे हुए होते हैं। अगर हम इस कार्बोनिल ग्रुप के कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट की बात करें तो हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए हमें सिग्मा बॉन्ड काउंट करने होते हैं। जैसे इस, इस कार्बन का अगर हम मुझे हाइब्रिडाइजेशन निकालना है तो इस कार्बन से जुड़े हुए सिग्मा बॉन्ड कितने हैं वो हम काउंट कर लेते हैं। अगर बात करें इस कार्बन पर कितने हैं तो देखो एक सिंगल बॉन्ड है और सिंगल बॉन्ड हमेशा सिग्मा बॉन्ड होता है। इसी तरह से यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड है, ये भी सिग्मा बॉन्ड होगा। डबल बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड होता है और एक पाई बॉन्ड होता है, ठीक है। तो इस कार्बन के पास कितने सिग्मा बॉन्ड हुए? थ्री सिग्मा बॉन्ड हुए। इसका मतलब यहाँ पे इसका स्टेरिक नंबर थ्री हो गया। थ्री स्टेरिक नंबर होने की वजह से हाइब्रिडाइजेशन आपको पता है क्या हो जाएगा, sp2 हो जाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि कार्बोनिल ग्रुप के कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन स्टेट जो होता है वो कैसा होता है, sp2 hybridise carbon atom होता है। चलिए जी, यहां तक हमें समझ में आ गया। आगे बात करते हैं कि इनका इस कार्बोनिल ग्रुप के ऑर्बिटल स्ट्रक्चर की बात करते हैं। ये जो थोड़े से हैं इन पे हम बाद में आएंगे, पहले इसके थोड़े बेसिक्स पढ़ लेते हैं। सारी की सारी बातें आप क्लास इलेवेंथ में केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ के आए हैं, नहीं पढ़ के आए हैं तो मैं आपको बिल्कुल बेसिक से समझा देता हूं, आप समझ लीजिए एक बार। चलिए मैं ब्लैंक पेज पे आ जाता हूं एक बार और बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करते हैं। अगर आपको कहीं पे भी दिक्कत आए तो कमेंट जरूर कर देना, मैं आपको आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। देखिए, कार्बन और ऑक्सीजन है कार्बोनिल ग्रुप में, तो हम सबसे पहले कार्बन का क्या लिखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस तरह से लिखते हैं, वैसे तो आप इस तरह से भी लिख सकते हो, one S two, two S two and two P two, ये है, ठीक है। लेकिन इसका ऑर्बिटल वाला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की जरूरत होगी। ऑर्बिटल हम इस तरह से बना देते हैं कि ये वन एस है, वन एस में टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस है, टू एस में भी टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू पी है तो टू पी में भी कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स ही हैं। लेकिन ऑर्बिटल्स जो हैं, होते हैं पी सबशेल में वो कितने होते हैं, थ्री। तो इसमें से सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन हैं। चलिए जी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। ये ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, ग्राउंड स्टेट में। लेकिन जब कार्बन बॉन्ड बनाता है तो बॉन्ड बनाते टाइम क्या करता है, टू एस का एक इलेक्ट्रॉन जो है वो टू पी में चला जाता है, जंप कर जाता है। और जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है एक्साइटेड स्टेट में या बॉन्ड बनाने के टाइम पे कार्बन का, वो होता है वन एस में तो दो ही इलेक्ट्रॉन रहते हैं, लेकिन टू एस में कितने इलेक्ट्रॉन रह जाते हैं, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन रह जाता है। और टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं जी बताओ, देखो थ्री इलेक्ट्रॉन्स।
बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं। तो ये टू एस के हो गए और टू पी के हो गए। अगर कार्बन के, क्या बोला मैंने कि कार्बन के टू एस यानी एस ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल में से जितने जितने इलेक्ट्रॉन्स या ऑर्बिटल्स जो हैं क्या करेंगे, बॉन्ड बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं, तो वो उसी के बेसिस पे अलग-अलग टाइप का कार्बन हाइब्रिडाइजेशन स्टेट शो करता है। जैसे एक एस और तीनों पी कर देते हैं तो एस पी टू बोल देते हैं। अगर एक एस और दो पी अगर हाइब्रिडाइजेशन करते हैं तो उसको एस पी टू बोल देते हैं। जैसे कार्बोनिल के केस में हमने देखा है कि इसका एक तो ये एस ऑर्बिटल है और इसमें से दो पी ऑर्बिटल जो हैं वो क्या कर रहे हैं, बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। क्लियर है? तो देखो यहाँ पे अब मैं ऑर्बिटल्स के स्ट्रक्चर पे आता हूं। एस ऑर्बिटल जो होता है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, स्फेरिकल शेप, स्फेरिकल शेप हुआ। तो ये टू एस वाला ऑर्बिटल है, एक ही ऑर्बिटल है टू एस वाला, ठीक है, ओके। नेक्स्ट है दो पी ऑर्बिटल है और पी की जो शेप होती है वो कैसी होती है, डम्बल शेप, आप जानते हैं। सपोज ये पी एक्स और पी वाई मैंने ले लिया है ना, पी वाई मैं चाहे आपको इस तरह से बना सकता हूं। सपोज ये तो पी एक्स हो गया तो पी वाई मैंने इस तरह से बना दिया, ठीक है। तो ये पी एक्स और P Y, P X P Y, P Z जो है ये सपोज ये ऐसे ही है, ठीक है। तो ये दो ऑर्बिटल जो हैं वो पी एक्स और पी वाई यूज हो गए और ये आपस में इंटरमिक्स हो गए। इंटरमिक्स होके टोटल ऑर्बिटल कितने बनाएंगे, जितने इनिशियली पार्टिसिपेट किए हैं। Participate one two three, three orbital participate किए हैं तो तीन ही ऑर्बिटल बनेंगे। लेकिन अब ना तो एस का कोई, अ, मतलब प्रॉपर्टीज रहेंगी, ना ही प्योर पी की प्रॉपर्टीज रहेंगी। कैसे ऑर्बिटल बन जाएंगे इंटरमिक्स होके, ऑर्बिटल बन जाएंगे एस पी टू। और एस पी टू में देखो ध्यान देना कि इनका जो लोब है, पी में तो दोनों लोब दोनों इक्वल होते हैं, एस में स्फेरिकल होता है, लेकिन ये एस पी टू जो बना है इसमें एक लोब जो है वो छोटा हो गया, एक लोब बड़ा हो गया। और इस तरह के कितने ऑर्बिटल बनते हैं, टोटल थ्री ऑर्बिटल बनते हैं। ये समझ में आया। अब मैंने यहाँ पे एक ऑर्बिटल का तो शेप बनाया है और थ्री लिख दिया, मतलब ऐसे कितने ऑर्बिटल्स होंगे, थ्री ऑर्बिटल्स होंगे। और एस पी टू ये तीन ऑर्बिटल जो हैं वो अरेंज में कर, लिख, अरेंज करना चाहूं कि अरेंज कैसे रहेंगे, तो ये ध्यान से देखना एक बार। देखो ये जो है तीन ऑर्बिटल एक ही प्लेन में अगर, अगर मुझे अरेंज करना है तो इसको मुझे इस तरह से कुछ अरेंज करना पड़ेगा 120 डिग्री के एंगल पे। मैं एक थोड़ा सा इसको बना रहा हूं इस तरह से, देखना ध्यान देना। एक ये है, है ना, ये मैंने एक आउटलाइन बनाया था जिससे मेरे 120 का एंगल बन जाए। तो एक ऑर्बिटल ये बन गया। दूसरा ऑर्बिटल जो होगा वो कैसे होगा, इस तरह से होगा, दूसरा ऑर्बिटल हो गया। थर्ड ऑर्बिटल जो होगा वो इस तरह से होगा। तो तीन sp2 orbitals जो हैं वो इस तरह से 120 डिग्री के एंगल पे क्या हो रहे होंगे, एक दूसरे से अरेंज हो जाएँगे। ठीक है, 120 के, ये भी 120 का एंगल। ठीक है, समझ गए, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बात करते हैं। तो कार्बोनिल कंपाउंड में एक sp2 hybridise orbital है, मतलब इस तरह से होगा, मतलब ये तीन ऑर्बिटल जो हैं sp2 इस तरह से अरेंज हो रहे होंगे। आगे बात करें, एक चीज ध्यान यहाँ पे ये भी दें कि ये जो पी ऑर्बिटल है ये क्या है, बिल्कुल अभी एस सच बचा हुआ है प्योर फॉर्म में। ये क्या है, प्योर पी ऑर्बिटल बचा हुआ है, प्योर पी ऑर्बिटल है। और पी ऑर्बिटल का आपने देखा है कैसा होता है shape, double dumbbell sorry dumbbell shape, ठीक है। तो ऐसा मैं बोल सकता हूं कि ये पी ऑर्बिटल जो है वो एक पी ऑर्बिटल इस तरह से इस कार्बन के ऊपर क्या होगा, इस तरह से जुड़ा हुआ होगा। अब ये ध्यान देना यहाँ पे, ये जो है ये तीन जो मैंने ब्लू से बनाए हैं, ब्लू कलर से, वो तो इसी प्लेन में है, लेकिन ये पी ऑर्बिटल जो है ना वो ऊपर की साइड में और नीचे की साइड में। आप ऐसे मानो स्क्रीन के बिल्कुल आप पैरेलल स्क्रीन के अंदर पेन घुसा दीजिए, है ना, यहाँ पे पेन घुसा दीजिए स्क्रीन के अंदर, तो आधा लोब तो स्क्रीन के पीछे की साइड और आधा लोब स्क्रीन के ऊपर की साइड में, ये ये वाला क्लियर है। तो इस तरह से पी ऑर्बिटल बन जाएगा। तो ये तो कार्बन की बात हो गई, ये किसकी बात हुई, हमने ये सारी की सारी बात किसकी की है, यहाँ पे क्या है सेंटर में कार्बन है, तो कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन देख लिया मैंने, कार्बन की बात कर ली। दूसरा कार्बोनिल ग्रुप में देखो, कार्बोनिल ग्रुप जो ये कार्बोनिल ग्रुप यही तो है, सी डबल बॉन्ड ओ और इस तरह से, तो कार्बन की तो मैंने बात ये कर ली है ना। अब मैं ऑक्सीजन की बात करता हूँ, ऑक्सीजन की बात करते हैं। चलिए ऑक्सीजन की अगर देखो बात करें तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है 8, और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप लिख दोगे one S two, two S two and two P four. इसका ऑर्बिटल लेवल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस, इस तरह से लिखोगे, वन एस टू दो इलेक्ट्रॉन, टू एस में भी कितने electron, two electrons, two P में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर इलेक्ट्रॉन, थ्री ऑर्बिटल्स होंगे टू पी में, और क्या होंगे फोर इलेक्ट्रॉन, तो one electron, two electron, three electrons and four electrons. यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब देखो ध्यान दो यहाँ पे कि ये तो ये तो पेनल्टीमेट सेल है, मेन वैलेंस शेल टू है, सेकंड वाला है, ठीक है। चलिए जी, तो यहाँ पे ये एक टू एस वाला कंप्लीटली फिल्ड है और टू पी में एक ऑर्बिटल कंप्लीटली फिल्ड है, और इन दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये दोनों तो क्या हैं आपके लोन पेयर इलेक्ट्रॉन, क्या हो गए, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अब टू पी में दो ऑर्बिटल बचे हैं, एक तो ये बचा है, एक ये बचा है, ठीक है, ध्यान देना इसको। अब पी में से ये इलेक्ट्रॉन जो हैं वो क्या होंगे, एक पी तो क्या करेगा इसके साथ में इस तरह से बॉन्डिंग बना ले, इस तरह से क्या करेगा ओवरलैप बनाएगा। और आप जानते हैं कि एक्सियल ओवरलैपिंग होती है, जब एक्सियल ओवरलैपिंग होती है तो कौन सा बॉन्ड फॉर्म होता है जी, सिग्मा बॉन्ड। तो ये वाला जो सिग्मा बॉन्ड बन रहा है किस कहाँ पे, कार्बोनिल ग्रुप मैंने यहाँ पे बना देता हूँ दोबारा से, ये कार्बोनिल, तो कार्बोनिल ग्रुप में एक सिग्मा है, तो जो सिग्मा ये वाला बन रहा है ये किस किस की ओवरलैपिंग से बन रहा है, कार्बन के sp2 हाइब्रिडाइज का ऑर्बिटल से और ऑक्सीजन के पी ऑर्बिटल के साथ में ये एक्सियल ओवरलैपिंग से बन रहा है। यहां तक समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे, तो ये भी यूज हो गया, ये वाला यूज हो गया। अब बचा हुआ एक पी ऑर्बिटल जो है, ये वाला पी, ऑक्सीजन का एक पी ऑर्बिटल ये वाला बचा हुआ है। अब ये वाला पी ऑर्बिटल जो है वो क्या करेगा, इसके साथ में, देखो ध्यान देना इसको, ये पी ऑर्बिटल जो है ऑक्सीजन का वो क्या करेगा, इस कार्बन के पी ऑर्बिटल के साथ में क्या करेगा, बॉन्ड बनाएगा। इस कार्बन के पी ऑर्बिटल के साथ में बॉन्ड बनाएगा, और ये बॉन्ड जो होता है इसको क्या नाम देते हैं हम, पाई बॉन्ड। क्या नाम देते हैं, पाई बॉन्ड, ठीक है। तो ऑक्सीजन के साथ में एक तो क्या बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, और एक एक्सियल ओवरलैपिंग के पीपी के एक्सियल ओवरलैपिंग से क्या बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। अच्छा, आगे अगर हम बात करें, अगर ये एल्डिहाइड है तो एल्डिहाइड में एक हाइड्रोजन यहाँ पे लग जाएगा, तो हाइड्रोजन का अगर मैं कहूँ तो वन एस वन है, तो हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल एक जगह पे आ जाएगा, यहाँ पे एस ऑर्बिटल आ गया। तो एस ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से ये तो एस ऑर्बिटल है, इसका हाइड्रोजन का तो एस ऑर्बिटल आएगा, और यहाँ पे भी सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, ये सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, सॉरी सिग्मा बॉन्ड ये बन रहा है। सिग्मा बॉन्ड जो है वो कैसा सिग्मा बॉन्ड है, इस कार्बन का तो sp2 हाइब्रिडाइज का ऑर्बिटल है और इस हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल है। तो देखो ये ध्यान देना, यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड का नेचर जो है sp2s से बन रहा है, यहाँ ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में जो सिग्मा बॉन्ड बन रहा है वो कौन सी एक्सियल ओवरलैपिंग से बन रहा है, sp2p ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बन रहा है। अगर यहाँ पे दूसरा आर लग गया, आर का मतलब कोई एल्काइल ग्रुप होगा, एल्काइल ग्रुप में क्या होगा, सपोज सी एस थ्री है। अब सी एस थ्री में आप देखें क्या है, sp3 हाइब्रिडाइज होता है, तो यहाँ पे जो आगे वाला जो हाइब्रिडाइजेशन या सिग्मा बॉन्ड, ये वाला सिग्मा बॉन्ड जो बनेगा वो कैसी ओवरलैपिंग से बनेगा, इस कार्बन की तो sp, ये सिग्मा बॉन्ड है, ये sp2 और यहाँ पे sp3। ज़्यादा तो नहीं हो गया, ये समझ में आ रहा है पूरा का पूरा। ये मैंने पूरी की पूरी केमिकल बॉन्डिंग वाली बात जो है वो थोड़ा समराइज करके आपको बताने की कोशिश की है। एक बार मैं आपको दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। देखो, क्या है, कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा और हमें पता है कि sp2 hybridise है, तो हमने देखा कि एक s का ऑर्बिटल जो कि स्फेरिकल शेप होता है और दो p के ऑर्बिटल जो कि डम्बल शेप होते हैं, ये आपस में इंटरमिक्स होके तीन sp2 hybridise orbital बना देते हैं जो 120 डिग्री के एंगल पे अरेंज होते हैं। कार्बन का एक प्योर पी ऑर्बिटल जो होता है वो इनके परपेंडिकुलर इस तरह से अरेंज होता है। जब ये आप ऑक्सीजन के साथ में बॉन्ड बनाते हैं तो ऑक्सीजन का एक इलेक्ट्रॉन जो है, एक, एक पी ऑर्बिटल जो है वो एक्सियल ओवरलैपिंग के साथ में सिग्मा बॉन्ड फॉर्म करता है। दूसरा जो होता है जो जिस जो अनपेयर्ड होता है इलेक्ट्रॉन, वो कार्बन के P orbital, pure P orbital के साथ में पाई बॉन्ड फॉर्म करता है। ध्यान देना यहाँ पे पाई बॉन्ड जो बॉन्ड बनता है वो प्योर पी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से ही बनता है, प्योर पी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से ही बनता है, ठीक है, प्योर पी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से ही बनता है। जबकि सिग्मा बॉन्ड जो बनता है वो किससे बनता है, एक्सियल ओवरलैपिंग से बनता है, ठीक है। पाई बॉन्ड कोलेटरल या फिर पैरेलल ओवरलैपिंग से बनता है। क्लियर। अच्छा, इसके बाद ऑक्सीजन के पास दो और जो हैं, दो ऐसे भी ऑर्बिटल हैं जो कंप्लीटली फिल्ड हैं और इनको हम क्या बोलते हैं, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन। इनको हम इस तरह से दिखाते हैं, तो ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कंप्लीटली फिल्ड हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा कि ये क्या है, कार्बोनिल ग्रुप का ऑर्बिटल डायग्राम है। आपको अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, सिस्टमेटिकली इसको नोट कर लीजिए। चलिए, अगर नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। चलिए अपने दोबारा अपने टॉपिक की तरफ आते हैं जहाँ पे टॉपिक चल रहा था। ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं यहाँ पे लिखी हुई भी हैं, जैसे सारा कुछ लिखा हुआ है, पाई बॉन्ड कैसे बनाएगा, पी ऑर्बिटल जो होता है ऑक्सीजन का वो किसके साथ करेगा, कितने non bonding electron, non bonding मतलब लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो नॉन लोन पेयर इलेक्ट्रॉन मैंने आपको बताया, और ये सिंप्लीफाई करके इसमें बता रखा है। ये कार्बन है, कार्बोनिल ग्रुप का ये कार्बन है, और इसके पास ये वाला जो दिखा रखा है ये कौन सा ऑर्बिटल है, ये प्योर पी ऑर्बिटल है। कौन सा है, प्योर पी, जो जिसमें जिसने हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं किया था। ऑक्सीजन के ये दो non pair non bonding electron जो टू एस का और एक टू पी में था, और एक जो है ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है, एक ने तो कहाँ ये सिग्मा बॉन्ड में पार्टिसिपेट कर लिया, एक पी ने तो इस तरह से है ना, और यहाँ पे sp2 hybridise orbital है ये तीनों, ये sp2 है, ये भी sp2 है, ये भी sp2 है, तो यहाँ पे तो sp2 और s बन गया, और ये दोनों आपस में क्या करते हैं, कोलेटरल या फिर पैरेलल ओवरलैपिंग करके क्या बना देंगे, एक पाई बॉन्ड फॉर्म कर देंगे। और इस पाई बॉन्ड क्लाउड का जो प्लेन होता है वो एक्स इसके इसके किसके इस प्लेन के क्या होता है, आउटवर्ड एंड इनवर्ड डायरेक्शन में होता है।
नेक्स्ट मैंने ये भी आपको बता दिया कि कार्बन जो है वो एस पी टू हाइब्रिडाइज है तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है या फिर किस इन कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्ड बनेंगे उनके बीच में बॉन्ड एंगल कितना होने वाला है, 120 डिग्री एंगल का होने वाला है। क्लियर है? तो ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के बारे में हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं आगे, और आगे बात किसके लिए करते हैं कि पोलैरिटी की, कि कार्बोनिल जो ग्रुप होता है, ये देखिए कार्बोनिल ग्रुप है सी डबल बॉन्ड ओ, और इनके ये जो हैं वो सिंगल बॉन्ड से बॉन्डेड है। अब इनमें क्या हो सकता है, डबल, ये सिंगल डबल और यहाँ पे लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये क्या कर सकते हैं, रेजोनेंस कर सकते हैं। रेजोनेंस कैसे होगा, इन दोनों में से कार्बन और ऑक्सीजन में से अगर बात करें तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन ऑक्सीजन की ज़्यादा होती है, oxygen is more electronegative element. तो ये क्या होता है, इसके पाई बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऑक्सीजन की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं और ऑक्सीजन के ऊपर पार्शियली या कह सकते हो कि नेगेटिव चार्ज हो जाता है और इस कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की डेंसिटी कम हो जाती है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाते हैं। इसीलिए कार्बोनिल कंपाउंड का ये कार्बन जो होता है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होने की वजह से किसकी तरह बिहेव करता है, लुईस एसिड की तरह बिहेव करता है। ये क्या चाहता है कि इसके पास इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज आए, और इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज कौन सी होती हैं, न्यूक्लियोफाइल होती हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। इसीलिए कार्बोनिल ग्रुप जो होता है उसके ऊपर न्यूक्लियोफिलिक अटैक या न्यूक्लियोफाइल का अटैक कार्बन के ऊपर होता है, और ये ऑक्सीजन जो होता है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की डेंसिटी ज़्यादा हो गई है और इसीलिए ये क्या हो जाते हैं, इनको क्या बोलते हैं हम, लुईस बेस बोलते हैं। और ये इसको, इसको अगर बोलें तो ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर हो गया, या इनके ऊपर अटैक जो होगा वो किसका हो सकता है, इलेक्ट्रोफाइल का अटैक हो सकता है। लेकिन सेंटर की बात करें तो ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर बन गया, ये एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर बन गया। ठीक है, सेंटर का मतलब समझ गए कि जहां पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो गई वहां पे इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल देखो ध्यान देना इसको, ई, ई प्लस मैं लिखता ही इसलिए हूं, पॉजिटिव चार्ज जो होगा वो इलेक्ट्रोफाइल, ई मतलब इलेक्ट्रोफाइल, एन यू मतलब न्यूक्लियोफाइल, एन you minus होता है मतलब न्यूक्लियोफाइल, है ना, यहां से समझ में आ गया। तो न्यूक्लियोफिलिक सेंटर कौन सा हुआ, ऑक्सीजन, जहां पे नेगेटिव चार्ज है। इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर कौन सा हुआ, जहां पे पॉजिटिव है। अच्छा, इनके ऊपर अटैक जो होगा, अगर अटैक की बात करें तो न्यूक्लियोफाइल कहाँ अटैक करेगा, आप इजीली बता सकते हैं। अगर कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक करने वाला है तो ऑक्सीजन के पास जाएगा, कार्बन के पास? यस, ऑब्वियसली अपोजिट चार्ज के पास जाएगा, कार्बन के पास जाएगा। ठीक है, समझ में आया। जो कार्बोनिल कंपाउंड्स होते हैं उनमें उनके ऊपर न्यूक्लियोफाइल अटैक करते हैं, इसीलिए nucleophilic addition reactions easily show करते हैं क्या, कार्बोनिल कंपाउंड्स।